तो कैसे हैं आप लोग?
फाइनली फ्रेंड्स आपका आ चुका है प्रैक्टिस सेट नंबर टू। तो फ्रेंड्स ये जैसे आपको फर्स्ट प्रैक्टिस सेट में आपको फुल्ली एक्सप्लेनेशन विथ एक्सप्लेनेशन के साथ बताया था, डीप में जाके हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करके बताया था, सेम उसी तरह से यहाँ भी आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स एक अपडेट्स देना के टीचर का मतलब नेम नहीं बताया गया था, इसलिए नहीं बताया गया था क्योंकि फ्रेंड्स हम लोग ने हम लोग ढूंढ रहे थे।
कि आपको मैथ था आपको।
तो फ्रेंड्स आपकी एक मैम आई है जिनका नाम है Neelam Mam, बहुत ही अच्छी एजुकेटर फ्रेंड्स, मैथ आपको पढ़ाएंगे बहुत ही मस्त तरीका से, बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट के साथ। तो आप, आप फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन चेक करना, आपको शेड्यूल मिलेगा हम लोग के क्लास का, वहाँ पे आपको लिखा मिल जाएगा कि भाई मैथ इतने बजे से आ जाएगा। चलिए फ्रेंड्स यही आपका अपडेट देना था।
के क्वेश्चन पे आते हैं अब।
तो फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा फ्रेंड्स, सबसे पहले आप क्वेश्चन पढ़ रहे हो ना, तो आपको यहाँ पे डायरेक्शन पढ़ना बहुत ही जरूरी है।
चलिए फ्रेंड्स।
और फ्रेंड्स यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैं आपको क्वेश्चन ही नहीं डिस्कशन करवाऊंगा, बल्कि फ्रेंड्स ये भी बताऊंगा कि क्वेश्चन किस तरह से एग्जाम में आते हैं, वो तरीका ही बताऊंगा कि क्वेश्चन आप किस तरह से बनाओगे, किस तरह से मतलब याद करोगे तो आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहेगा और अच्छा से जाके आप एग्जाम में कर लोगे स्कोर। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप डायरेक्शन पढ़ना किसी भी क्वेश्चन का बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये चीज़। तो कह रहा कि direction question number first to second में fill in the correct verb to make a complete meaningful sentences. Friends first और सेकंड में एक करेक्ट वर्ब को चूज करके एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन अपना है, if he dash of your marriage he will be surprised. देखना यह फ्रेंड्स एक कंडीशनल सेंटेंस है। क्या सेंटेंस है? कंडीशनल सेंटेंस है। तो फ्रेंड्स कंडीशनल सेंटेंस है तो यहाँ पे जरा देखना कि he will be surprise, यह फ्यूचर की बात कर रही है, तो यह क्वेश्चन जो है कंडीशनल पार्ट जो है वह प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से बनेगा। किसे बनेगा? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से बनेगा। यानी क्या हो रहा है देखना, अब, अब कैसे पता करना है कि भाई कंडीशनल पार्ट कौन है? तो सबसे पहले क्या करना है कि जो जो भाई फ्यूचर वाली बात होगा ना उसको पढ़ना क्या कर रहा है कि वह सरप्राइज होगा। भाई कब होगा? जब उसकी शादी के, उसका शादी का बात सुनेगा। तो जो भाई बात कर रहा है ना कि शादी का बात सुनेगा, कंडीशनल पार्ट है, ठीक है। तो इसको हम बनाएंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। तो आइए फ्रेंड्स ऑप्शन देखते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है एग्जाम में कि ऑप्शन वे देखना है कि जो भाई इसमें नहीं हो, जल्दी होगा देखना। जैसे कि आप बिल, यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग करना है तो बिल लगा दिया फ्यूचर, ये हियर लगा दिया यानी पास्ट।
और डी नंबर तो होगा नहीं क्योंकि बी कह रहा है फ्यूचर की बात और डी कह रहा है पास्ट की बात।
ए और बी, तो ए होगा क्यों भाई कि जानते हैं, ये इसलिए होगा क्योंकि हम लोग जानते हैं कि he she it any name के साथ एस या ई एस का प्रयोग करते हैं। तो हमारा यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, ही एक सब्जेक्ट दिया गया है, तो ही के साथ हम एस या ई एस का प्रयोग करते हैं, इसलिए hears is a right answer. I hope friends ये इसमें आपको एक भी परसेंट डाउट या फिर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है फटाफट अंदाज में। I know all about that film because I dash it twice. मैं सब कुछ इस फिल्म के बारे में जानता हूँ क्योंकि मैं इसे दो बार देख चुका हूँ।
फ्रेंड्स हम जब क्वेश्चन पढ़े तो बात आया I know, यानी प्रेजेंट टेंस की बात कर रही है, तो यहाँ भी प्रेजेंट टेंस की बात आनी चाहिए। तो आइए देखते हैं प्रेजेंट टेंस कहाँ कहाँ दिया गया है। सबसे पहले ऑप्शन नंबर ए में दिया गया हैड, जो कि एक पास्ट टेंस है, और ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है सा, जो कि ये भी एक पास्ट टेंस है। तो ए और सी तो गलत हो गया, बचा बी और डी। तो बी और डी में से बी इसलिए नहीं होगा क्योंकि जब कोई काम को अच्छा, जब यह दो बार फिल्म देख चुका होगा ना, तभी इसको अच्छा तरह से इस फिल्म के बारे में मा-, मालूम है। ऐसा नहीं कि भाई वो फिल्म देख रहा है और इसको अच्छा तरह से मालूम ही हो गया, नहीं, यह जब दो बार देख चुका होगा तब, तो देख चुका होगा तो हैव सीन का प्रयोग होगा, I have seen it twice, इसलिए option number D is absolutely right. I hope friends ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया हुआ होगा। आते हैं नेक्स्ट में, करा है कि डायरेक्शन करा है third to fourth, choose the correct meaning of the idioms. Friends बताना है, देखना फ्रेंड्स इडियम्स जो होता है ना, आप तो याद करते हो भाई, रट लेते हो, लेकिन यहाँ पे मैं आपको ट्रिक के माध्यम से क्वेश्चन देखें और क्वेश्चन के ऑप्शन से मैं आपको इसको बनवाने की ट्राई करूंगा, और फ्रेंड्स ऐसे ही इसी तरह आप करेंगे तो आपका अच्छा स्कोर होगा। आइए देखते हैं। ए बेड ऑफ रोजेज, मानी फ्रेंड्स क्या करा, गुलाबों का बिस्तर। भाई गुलाबों का बिस्तर किसके मतलब होगा तो क्या होगा, उसके लाइफ में एकदम खुशी ही खुशी होगा, तभी ना वो ऐसा काम कर रहा है। यानी गुलाबों के नहीं, गुलाबों वाली बात कर रहा है, यानी फूलों की बात कर रहा है, गुलाब उसमें भी गुलाब फूल की बात कर रहा है, यानी गुलाबों वाली बेड, तो उसका बहुत ही खुशी होगा अपने लाइफ से, तो इसका हो जाएगा फुल ऑफ जोआ। रोज की बात करा जोआ। देखो भाई कैसे भाई ऑप्शन देखो और क्वेश्चन देखो कैसे मैच कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब देखना ए क्यों नहीं होगा, क्योंकि ह्यूज ऑफ अट्रैक्शन तो होगा नहीं, और स्कोल्ड यानी डांटेगा तो है भी नहीं, और कॉज ऑफ क्वारल झगड़ा तो करेगा नहीं यार, हाँ तो भाई ऑप्शन बी होगा ना, क्योंकि खुशी खुशी होगा, बहुत ही खुशी होगा यार, बहुत ही फुल ऑफ जोआ। आइए देखते हैं ऑप्शन नंबर डी में क्या कर रहा है। डी में कर रहा है cause of sorry a bed of thorns. इसका मतलब होता है फ्रेंड्स कांटों वाली बिस्तर, ए बेड ऑफ थॉर्न्स का मतलब होता है फ्रेंड्स कांटों वाली बिस्तर, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका होगा full of suffering and sorrow. It means friends जब किसी के लाइफ मतलब कि देखो अगर आपको कांटा वाला बिस्तर पर सुलाएगा है ना, तो आपको क्या पेन होगा, दर्द होगा, तो क्या आपको दुख ही नहीं महसूस होगा, दुख होंगे ना आप। तो इसलिए friends full of suffering and sorrow, यानी थॉम्स की बात कर रही है, यानी कांटा की बात कर रही है, तो यहाँ पे दुखी का बात होगा, ठीक है। वहां पे रोज का बात किया, इसलिए यहाँ पे जॉय का बात आया। देख रहे कैसे भाई ऑप्शन से मिल रहा है आपका क्वेश्चन, तो option number A is right, full of suffering and sorrow. आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में फटाफट अंदाज में। Find out the part which has an error in the following sentences. If there is a no error, your option, your answer is D. मतलब फ्रेंड्स आपको ऐसे पार्ट को फाइंड करना है जिसमें एरर हो, अगर नहीं मिले तो फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा डी, यानी नो एरर। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या करा कि the rice from Bihar is more superior to that UP, no error.
फ्रेंड्स यहाँ पे सुपीरियर लग गया तो इसलिए यहाँ पे मैंने टू लगा दिया, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा no error.
Wait a minute.
But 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 रुको रुको रुको, सब्र करो जरा, देखना अब यहाँ पे क्या कर रहा है, मोर सुपीरियर, ये तो सही है भाई कि सुपीरियर के लास्ट में ओ आर आया तो यहाँ पे टू लगा दिए तो सही हो गया, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे मोर क्यों लगाया यार, मोर लगाना तो बनता ही नहीं था, मोर लगा दिया इसलिए सुपर फ्लॉस कर गया। यहाँ पे सिंपल सिंपल होना चाहिए था superior, Bihar is superior to that UP, more लगा के फ्रेंड्स यहाँ पे गलत कर दिया गया, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आइए देखते हैं फटाफट अंदाजे में second number question, the only good about these pens are their colour and their size. The only good about these pens, ठीक है। देखिए अब इसमें एक बहुत ही माइनर सा मिस्टेक है, अगर मैं आपको बताऊंगा तब लोग ओ शिट यार मैन इसका ये आंसर था, तो हाँ फ्रेंड्स बहुत ही माइनर मिस्टेक है, देखना एंड देयर कलर यानी इसके कलर, तो देखिए देयर कलर यहाँ तो सही है, लेकिन फ्रेंड्स देयर साइज इसका जो स्पेलिंग है देयर का ये यहाँ पर गलत कर चुका है, यहाँ पे होना चाहिए था T H E I R their size, ना कि T H E R E, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी यानी लास्ट में, ओ सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे नो एरर छूट गया था, बाकी आप समझ जाओ कि इसका ये जो है ना देयर जो लगाया गया है ये गलत किया गया है, ठीक है। तो आइए देखते हैं फ्रेंड्स आपका सॉरी क्वेश्चन नंबर थर्ड में कि the present data show that the illiteracy rate in India has fallen down but not to the level of expectations, no error. अब देखिए फ्रेंड्स एक बहुत ही एक छोटा सा वर्ड इसमें ऐड किया गया है जो कि नाउन्स, ये नाउन से रिलेटेड क्वेश्चन है। देखना डाटाज जो है ना फ्रेंड्स ये गलत लगाया है, नाउन के रूप में डाटा सही होता है न कि डाटाज सही होता है, ठीक है। डाटा खुद एक प्लूरल सेंटेंस है, यहाँ पे डाटाज में एस लगा के यह गलत किया गया है, इसलिए फ्रेंड्स आपका थर्ड का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आइए देखते हैं फ्रेंड्स आपका option sorry direction eight to ninth में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चूज द करेक्ट सिनोनिम्स। यानी आपको फ्रेंड्स सिनोनिम बताना है। तो इडिफिक का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, सबसे पहले इडिफिक का मतलब होता है भवन। आइए देखते हैं एक एक करके इसका ऑप्शन दिया गया है। एलियन मीन्स होता है फ्रेंड्स अन्नो यानी अजनबी, पैरामाउंट प्राइम, ठीक है। अब बिल्डिंग मीन्स होता है फ्रेंड्स इडिफिक बिल्डिंग यानी इडिफिक मीन्स भवन और बिल्डिंग मीन्स भी, भी भवन होता है, और लेगेसी मीन्स होता है हेरिटेज यानी विरासत। तो आई होप फ्रेंड्स आपका एट नंबर क्वेश्चन का आंसर है सी यानी इडिफिक बिल्डिंग। नेक्स्ट में आते हैं कंसोल का होता है फ्रेंड्स कंफर्ट, कंसोल कंफर्ट धारस देना। अब नेक्स्ट कह रहा है क्वारी माइंस खाइन रिक्वायल रिटर्ट पीछे हटना और टावरिंग हाई ऊंचा। इसके लिए फ्रेंड्स आपका आंसर हो गया ए यानी कंसोल कंफर्ट धारस देना, नाइन्थ का ए। आई होप फ्रेंड्स यह समझ गए होंगे आप। टेंथ टू ट्वेल्थ में कह रहा है कि choose the correct alternative in the order to make grammatically correct friends, यानी फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में ग्रामेटिकली करेक्ट ऑर्डर को चुनना है, ठीक है। तो ये प्रीपोजिशन का बेसिकली क्वेश्चन है। अटेंड Dash your work and stop talking, तो अटेंड के साथ फ्रेंड्स प्रीपोजिशन टू लगता है या फिक्स्ड प्रीपोजिशन है, आप इसको याद करने, कर लेना, attend to your work and stop talking, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं, कह रहा है कि he acted according dash my instruction, तो he acted according to my instruction, according के साथ टू का प्रयोग किया जाता है dear, according to my instructions. अब नेक्स्ट देखते हैं, he is not agree dash your suggestion. देखना फ्रेंड्स, शायद 2018 बिहार बोर्ड ट्वेल्थ का एग्जाम हुआ और फर्स्ट क्वेश्चन या फिर सेकंड क्वेश्चन दिया गया यही फिल इन द ब्लैंक्स इसी टाइप का, और वहाँ पे ऑप्शन था विथ और टू। अधिकतर लोगों ने विथ लगा के आया, उसका नंबर कट गया। बट मैं यहाँ पे आपको ऐसा करने नहीं दूंगा। कह रहा है क्या, एग्री के साथ बहुत लोग आप यहाँ पे विथ का प्रयोग करेंगे, एग्री के साथ विथ का प्रयोग भी करते हैं और टू का भी प्रयोग भी करते हैं। कब कब देखना, एग्री के साथ विथ का प्रयोग तब करेंगे जब टू द पर्सन, यानी पर्सन की बात कही जाओ, पर्सन की बात कही जाए, पर्सन से हो। और एग्री के साथ हम टू का प्रयोग तब करते हैं जब पर्सन के विचार, सजेशन, एडवाइसेज ये सबसे हो। तो यहाँ पे सजेशन की बात कर रही है तो यहाँ पे टू का प्रयोग किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे किसी भी पर्सन की बात नहीं कही जा रही है कि हम यहाँ पे एग्री के साथ विथ लगा दें, यहाँ पे क्या सजेशन की बात कही जा रही है। यानी एक लाइन बोले तो एग्री के साथ हम भाई विथ का प्रयोग तब करेंगे जब पर्सन हो, टू का प्रयोग तब करेंगे जब थिंग्स हो, गुड्स हो, ईटीसी, ठीक है। यहाँ पे टू का प्रयोग किया जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, चूज द करेक्ट वर्ड, यानी वर्ड्स को चुनना है। यहाँ पे फ्रेंड्स है बिगिनिंग, ठीक है, बिगिनिंग, बिगिनिंग है तो बिगिनिंग का फ्रेंड्स ये फर्स्ट लाइन है ना, B E G E double N I N G, beginning means आरंभ करना होता है, तो ये फ्रेंड्स आपका राइट है यहाँ पे वर्ड। अब एक छोटी सी बात आपके साथ, आप वही वर्ड को ज़्यादातर ध्यान में रखें, ज़्यादातर देखें जिसमें डबल कुछ भी प्रयोग किया गया है, जैसे कि double E, double E, double G, double L, double O, ऐसा कुछ करके, ठीक है, वही ज़्यादातर में क्वेश्चन आते हैं। पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपको ये पता भी होगा। नेक्स्ट आते हैं, देखते हैं, give the fourteen number, give the, give the plural of the given word. इसका फ्रेंड्स प्लूरल बताना है, तो एक्सिस का होगा फ्रेंड्स यहाँ पे,
तो इसका होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, यानी ए एक्स ई एस एक्स एस, यानी option number A is absolutely right.
Next है fifteenth number, from an adjective from the given one, यानी फेथ का फ्रेंड्स आपको एडजेक्टिव बताना है, इसका हो जाएगा फेथफुल, यानी option number A is a right. आते हैं सिक्सटीन्थ नंबर में, चूज द करेक्ट नरेशन, यानी फ्रेंड्स आपको डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच यहाँ पे बनाना है, ठीक है। आइए देखते हैं सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि she said to me where is the bank.
She says to me, sorry, comma inverted comma start, where is the bank, question mark inverted comma बंद। देखना इस तरह के क्वेश्चन बनाने के लिए फ्रेंड्स आपको कोई भी झंझट नहीं करना है, सिंपल देखना है कि भाई लास्ट में क्वेश्चन मार्क आ गया तो भाई ये सेट टू को चेंज करके आस्क्ड में प्रयोग किया जाएगा। अब देखना है कि भाई कहाँ कहाँ किया गया है, तो सी में नहीं किया गया है और बाकी बात सही में किया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा। अब आते हैं देखते हैं फ्रेंड्स ये जो डब्ल्यू एच वाले सेंटेंसेज होते हैं ना, उसको फ्रेंड्स इन्वर्टेड कॉमा को बदलकर किसी भी चीज़ का प्रयोग नहीं किया जाता है। जो रहता है डब्ल्यू एच ओ सेंटेंस वही वही उतार देते हैं। अब देखिए कहाँ कहाँ चेंज किया गया है, तो फ्रेंड्स डी में चेंज किया गया यानी डैट का प्रयोग किया गया है, जो कि यह गलत है। तो हमको क्या मालूम चला कि भाई सी और बी तो ऐसे ही हट गया, अब बच गया ए और डी। अब बना के देखते हैं तो बनेगा क्या इसका, he asks to me where the bank was. Option number B में, ए सॉरी ए में ऐसा कहा गया और डी इसलिए नहीं हुआ क्योंकि इसका बनाने का फॉर्मेट है ना, फॉर्मेट फ्रेंड्स गलत दिया गया है। वेयर वाज द बैंक नहीं, वेयर द बैंक वाज, तो option number A is absolutely right. इसी तरह बनाइएगा। नेक्स्ट देखते हैं, चूज द करेक्ट एंटोनिम बताना है। बैक बीटिंग का मतलब होता है फ्रेंड्स टांग खींचना, किसी का बुराई करना, तो इसका हो जाएगा फ्रेसेस। फ्रेसिंग मतलब है क्या, मतलब प्रशंसा करना, यानी option number A is a right. अब आते हैं डियर नेक्स्ट क्वेश्चन में, choose the correct voice. Voice आपको बताना है। देखना वॉइस में क्या होता है कि आपको एक्टिव देखिए मतलब उल्टा भी दे सकता है और सीधा भी दे सकता है, ठीक है, एक्टिव भी दे सकता है और पैसिव भी दे सकता है। तो ये क्वेश्चन देखना सबसे पहले कि वह किस टर्म में दिया गया है। The clown was being laughed at by them, तो फ्रेंड्स यह आपको दे दिया उल्टा, आपको सीधा करके बना देना है आपको। तो देम का सबसे पहले यहाँ पे लगा देंगे तो देम का क्या हो जाएगा, दे हो जाएगा, ठीक है। तो दे के साथ क्या लगेगा, बेयर का प्रयोग किया जाएगा, तो बेयर हम यहाँ पे लगा दिए। कहाँ कहाँ बेयर लगाया गया है, ए में और डी में। बी सी तो ऐसे ही हटा दो, ए और डी में लगाया गया है। अब देखना है कि आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे लाफ्ड है तो इसका बीइंग लाफ्ड है, इसका मतलब कंटिन्यूअस टेंस में आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लाफिंग आ जाएगा, और लाफिंग के साथ एट का प्रयोग किया जाता है, लेकिन यहाँ पे लाफिंग के साथ ऑन का प्रयोग कर दिया गया, इसलिए यह गलत है। Option number A is right, यानी they were laughing at the clown. Eighteen का, एटीन्थ का ए। अब आते हैं nineteenth number question, fill in the blanks with suitable conjunction आपको बताना है। Dash it is costly yet we have bought it. देखिए फ्रेंड्स येट का जोड़ा हमेशा ऑल दो या फिर दो के साथ होता है, इसलिए यहाँ पे option number B is right. और याद रखें कि यहाँ पे आपको दे देगा all though fill in the blanks पे, और येट की जगह पे फिल इन द ब्लैंक्स कर देगा, तो समझ लेना कि येट लगेगा, ठीक है। यानी ऑल दो का जोड़ा येट से, येट का जोड़ा दो या फिर ऑल दो से। नेक्स्ट एंड लास्ट देखते हैं क्या कर रहा है कि fill in the blanks with correct articles बताना। ये फ्रेंड्स बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप इसे मुझे कमेंट करके बताना। फ्रेंड्स आई होप इस, इस Practice Set में इतना ही, और उम्मीद है फ्रेंड्स ये भी आपको उतना ही अच्छा लगा होगा जितना फ्रेंड्स Practice Set नंबर वन लगा होगा। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम एंड लव लव।